नमस्कार दोस्तों टूलकिट मावले में एक और बड़ा खुलासा हुआ है बड़ा खुलासा ये हुआ है कि 26 जनवरी की ही तरह सोशल मीडिया पर एक और टूलकिट के जरीए अशानती फैलाने की कोशिश की गई थी चार और पांच फर्वरी को भी जिस तरीके से 26 तारीक को पुरी दिल्ली में हिंसा हुई उसको देखते हुए उसके जो टूलकिट फैरल हुआ था ऐसा ही टूलकिट एक और बनाया गया था चार और पांच फर्वरी के लिए भी दिल्ली पुलिस ने ये दावा किया है दिल्ली पुलिस ने कहा है कि 26 जनवरी को किसानों के विरोध प्रदर्शन के दौरान दिल्ली में सोशल मीडिया पर टूल किट के जरीए अशांती फैलाने के आरोपियों ने एक और टूल किट तैयार किया था जिसके जरीए चार और पांच फरवरी को फिर से दिल्ली में अशांती फैलाने की कोशिश की गई थी इस दूसरी टूल किट में भी वही हैश्टेग और सोशल मीडिया की मदद से शांती भंग करने की कोशिश की थी लेकिन इसमें वो कामयाब नहीं हो पाए मामली की चांच करने पुलिस कर्मियों ने कहा कि दूसरा दस्तावेज निकिता जैकप शांतनू मुलुक द्वारा बनाये गया था दो कारिकरता जिन पर पहली टूल किट बनाने और उसे साजा करने का आरोब प्लगाया गया है और इनमें एक यूके आधारित कारिकरता मरीना पैटर्सन भी शामिर है जो कतित तोर पर वैश्वी कांदोलन के साथ जुड़ी है मरीना पर एक्स्टेंशन रेबेलियन नामक अंतराश्ट्री आंदोलन से भी जुड़ने का आरोब है मामने सजुड़े एक दूसे पुलिस अधिकारी ने ये बताया कि दूसी टूलकिट में जिस योजना का जिकरता उसे पूरा नहीं किया जा सका हमें इस बात का संदे है कि इसका कारण था कि पहली ही टूलकिट गलती से स्वेडिश जलवायू कारिकरता ग्रेटा थनबर्ग द्वारा तीन फरवरी को ट्वीट कर दिया गया था और दिशा रभी ने इस टूलकिट को ग्रेटा के साथ साजा किया था चुकि गूगल टूलकिट दस्तावेजों में आप अत्ती जनक सामगरी थी इसलिए दिशा जो है वो घबरा गई उसने ग्रेटा से ट्वीट को हटाने के लिए कहा एड्मिन राइट लिया और टूलकिट से उसका नाम हटा दिया अधिकारी के मताबिक जांच दर ने पहले ही गूगल को लिख दिया है कि दोनों टूलकिट से ज़ुड़ी जानकारी दे जैसे कि वो वास्तों में कहां बनाए गई थे उसने किस ने प्रारूपित किया था किसने संपाधित किया था यानि कि एडिट किया था किसके साथ साजा किया गया गूगल से जानकारी मांगी गई है आपको बता दे टूलकिट मामले में बॉंबे हाई कोट ने संदिक्द आरोपी और निकिता जैकब को बुधवार को ही ट्रांसिट अगरिम जमानत भी दे दी है पूरा मामला तब ये बढ़ गया था जब इन्वार्मेंटल एक्टिबस्ट ग्रेटा थनबर्ग ने अपना समर अब ही एक और ये जो बरी अपक्रेट है ये भी वाकई चिंता जनक है और देखना होगा इस पूरे मामले में अब जो चांचे वो कहां तक पहुंच्छती है क्या कुछ अप्डेट इस पूरे मामले पर आती है आपको बताएंगे जैसे कोई और अप्रेट आती है फिलाद इस खबर पर आपका क्या डियाक्शन है बताएगा जरूर बहुत बहुत शुक्रिया